भोजपुरी इंडस्ट्री में काम करने वाली अभिनेत्रियों के लिए एक बात कही जाती है कि पवन जिसको छोड़ते हैं, खेसारी उसको अपनाते हैं। कहने का मतलब यह है कि भोजपुरी इंडस्ट्री में जो भी नई नई हीरोइनें आती हैं, उन सबको पहले पवन सिंह के साथ काम करने का मौका मिलता है, उसके बाद पवन जिसको छोड़ देते हैं वो खेसारी के पास जाता है। इसलिए हीरोइनों के लिए कहा जाता है कि पवन जिसको छोड़ते हैं उसको खेसारी अपनाते हैं और खेसारी जिसको छोड़ते हैं उसको Pradeep Pandey Chintu अपनाते हैं। हालांकि अगर बात की जाए अक्षरा सिंह की, तो ये सच है कि पवन सिंह के साथ काम करने से पहले अक्षरा ने खेसारी के साथ काम किया था। वो अलग बात है कि अक्षरा खेसारी की जोड़ी उतनी हिट नहीं हो पाई थी जितना अक्षरा पवन की जोड़ी हिट हुई थी। इसलिए लोगों को लगता है कि अक्षरा को इंडस्ट्री में लाने वाले और फेमस करने वाले पवन हैं और पवन के साथ लगातार लगातार काम करके जब अक्षरा अपना नाम बना ली, अपनी पहचान बना ली, अपना चेहरा चमका ली, तो वो पवन को लात मारकर खेसारी के पास चली गई। जबकि सच यही है कि अक्षरा पवन से भी पहले खेसारी के साथ काम कर चुकी थी, उसके बाद उनकी जोड़ी पवन के साथ बाद में हिट हुई। ये अलग बात है कि जब पवन ने अक्षरा को धोखा दिया तब वो फिर से एक बार खेसारी के साथ काम करने लगती हैं। अब बात करते हैं डिम्पल सिंह की, तो पवन सिंह के साथ एल्बम सॉन्ग में नजर आने से पहले डिम्पल सिंह खेसारी के साथ स्टेज प्रोग्राम किया करती थी और ये बात खुद डिम्पल सिंह ने हाल ही में अपने इंटरव्यू में कहा है कि पवन सिंह ने भले ही मुझे पहली फिल्म में काम करने का मौका दिया, लेकिन सच यही है कि मुझे भोजपुरी इंडस्ट्री में लॉन्च करने वाले, लाने वाले खेसारी जी ही हैं। वो अलग बात है कि बाद में डिम्पल सिंह खेसारी को छोड़कर पवन सिंह के साथ लगातार काम करने लगती हैं, जैसा कि अक्षरा सिंह ने किया था। और अब जब पवन खेसारी एक हो चुके हैं तो एक बार फिर से डिम्पल सिंह कह रही है कि मेरा खेसारी जी के साथ नया प्रोजेक्ट आने वाला है। खैर, पवन खेसारी में तो ये चलता रहता है, दोनों एक दूसरे की हीरोइनों के साथ समय समय पर काम करते रहते हैं। लेकिन एक सवाल जो हर किसी के मन में रहता है कि खेसारी के साथ जिस हीरोइन की जोड़ी सबसे ज्यादा हिट होती है, बाद में वो खेसारी को छोड़कर Pradeep Pandey Chintu के पास क्यों चली जाती है, जबकि ये सब जानते हैं कि खेसारी और चिंटू का रिश्ता आपस में बिल्कुल ठीक नहीं है। उसके बावजूद भी हीरोइन खेसारी को छोड़कर चिंटू का हाथ क्यों थाम लेती हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम इसी बिंदु पर बातचीत करते हैं कि आखिर चिंटू खेसारी की हीरोइनों पर हमेशा नजर क्यों गड़ाए रहते हैं। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Janta Junction. देखिए, कहने को तो खेसारी और चिंटू के आपस में बिल्कुल नहीं बनती है, लेकिन सच ये भी है कि खेसारी के साथ जितनी भी हीरोइनें काम करती हैं, जिनके साथ खेसारी की जोड़ी सुपर डुपर हिट हो जाती है, लोग जब उनकी जोड़ी को पसंद करने लगते हैं तो हीरोइनें एक वक्त बाद खेसारी को छोड़कर चिंटू के पास चली जाती हैं। ऐसे में एक बात समझ नहीं आती है कि जब हीरोइनों को पता होता है कि चिंटू और खेसारी के बीच अनबन है, इसके बावजूद भी वो खेसारी जैसे बड़े सुपरस्टार को छोड़कर चिंटू के पास क्यों चली जाती हैं। यही हुआ था काजल राघवानी के वक्त, जब काजल राघवानी खेसारी के साथ लगातार काम कर रही थी, ये वही दौर था जब इन दोनों की जोड़ी भोजपुरी इंडस्ट्री की सबसे बेस्ट जोड़ी मानी जाती थी। उस वक्त इन दोनों के रिश्ते को देखकर तो ये भी चर्चा होती थी कि खेसारी और काजल एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। हालांकि इस बात पर मुहर इसलिए भी नहीं लग पाता था क्योंकि खेसारी शादीशुदा हैं और काजल राघवानी भी हमेशा यही कहती थी कि हम लोग अच्छे दोस्त हैं। लेकिन एक वक्त आता है जब काजल राघवानी और खेसारी एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और अलग होने के बाद दोनों एक दूसरे पर खूब दोषारोपण करते हैं, अपने अपने मंचों से एक दूसरे को धोखेबाज, फ्रॉड कहने लगते हैं। लेकिन खेसारी को छोड़ने के कुछ ही दिन बाद काजल राघवानी Pradeep Pandey Chintu का हाथ थाम लेती हैं, उनके साथ लगातार काम करने लगती हैं और यही किया यामिनी सिंह ने। काजल राघवानी से अलग होने के बाद खेसारी की जोड़ी को सबसे ज्यादा अगर पसंद किया गया तो यामिनी सिंह के साथ, और जिस तरह से यामिनी सिंह खेसारी के साथ लगातार काम कर रही थी उसको देखकर फैंस को भी यही लग रहा था कि खेसारी की जिंदगी में दूसरी काजल राघवानी आ गई हैं, यानी यामिनी ने काजल राघवानी को रिप्लेस कर दिया है। लेकिन एक वक्त बाद यामिनी ने भी वही किया जो काजल राघवानी ने किया था, यानी काजल की तरह यामिनी भी खेसारी को लात मारकर चिंटू के पास चली गई हैं और इन दिनों वो चिंटू के साथ लगातार फिल्में कर रही हैं। ये सब देखकर कहीं ना कहीं हर किसी के मन में ये सवाल आता है कि आखिर चिंटू खेसारी की हीरोइनों पर नजर क्यों रखते हैं। वो जैसे ही देखते हैं कि खेसारी की हीरोइन का खेसारी से खटपट चल रहा है, कुछ अनबन चल रहा है, कुछ मनमुटाव चल रहा है, वैसे ही वो हीरोइनों पर नजर रखना शुरू कर देते हैं और मौका पाते ही अभिनेत्रियों को तोड़कर अपने पास ले आते हैं। लेकिन सच ऐसा बिल्कुल नहीं है। सच ये है कि खेसारी की हीरोइन पर चिंटू पांडे दाव नहीं खेलते हैं, बल्कि दाव वो प्रोड्यूसर्स खेलते हैं जिनको अपने फिल्म से कमाई करनी होती है। आप समझिए इस बात को कि किसी भी प्रोड्यूसर को ये बहुत अच्छे से पता होता है कि इस वक्त कौन सी हीरोइन इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा चर्चा में है और किसको हम अपनी फिल्म में कास्ट करेंगे तो हमारे फिल्म को फायदा होगा। और जब जो हीरोइन चर्चा में रहती है, जो हीरोइन ट्रेंडिंग में रहती है, जिसको लोग जिस वक्त ज्यादा पसंद करते हैं, प्रोड्यूसर भी हमेशा उसी हीरोइन पर दांव खेलते हैं, क्योंकि वो जो पैसे फिल्मों में लगाते हैं उनको रिकवरी भी करनी होती है। ऐसे में वो ऐसे अभिनेत्रियों पर नजर गड़ाए रहते हैं जो किसी भी कारण से उस वक्त चर्चा में बनी रहती हैं। बाकी आपको क्या लगता है अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं इसी किसी नए वीडियो में, तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।